हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं अरविंद आप सभी साथियों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चहेते परिवार Arvind sir science में। दोस्तों आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं साइंस के बारे में, और वो जो हमारी क्लास है साइंस की केमिस्ट्री की होगी बेसिकली, ठीक है, क्योंकि क्लास 10th की जो हमारी साइंस की जो क्लास होगी तो उसमें जो हमारा पहला चैप्टर है वो केमिस्ट्री का है, ठीक है। तो केमिस्ट्री का जो हमारा पहला चैप्टर है, ठीक है, तो उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे। आज ये हमारी जो वीडियो होगी चौथे नंबर की होगी, ठीक है। इससे पहले मैंने तीन वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया, तो आप लोगों ने इसको नहीं देखा तो जाकर के आप लोग उसको चेकआउट कर लीजिए, देख लीजिए पूरी वीडियो को, ताकि आपको यहाँ वाली बातें सारी समझ में आ जाए। क्योंकि इस चैप्टर को, ये चैप्टर क्या, जितने भी चैप्टर है सबको मैं प्रॉपर में पूरी तरीके से करवाऊंगा, तो आप लोग जितनी भी वीडियो हैं हर चैप्टर के आप उनको देख लीजिए, ठीक है। और ये चीज़, एक चीज़ आप और ध्यान दीजिए कि जो भी चैप्टर होगा उस पूरे चैप्टर की मैं एक प्लेलिस्ट बना के दे दूंगा, ठीक है। उसकी एक प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, ठीक है, प्रॉपर में हर चैप्टर की आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, तो आपको इधर उधर कहीं भटकने की जरूरत नहीं है, तो आप लोग वहीं पर देख सकते हैं पूरी वीडियो को। और आपको बता दें संकल्प बैच हमारा ये है, तो संकल्प ले लीजिए भाई, क्योंकि इस बार 2023 के बोर्ड एग्जाम में झंडे गाड़ देने हैं। और हाँ, एक चीज़ ध्यान दीजिए, आप यूपी बोर्ड के बच्चे इस क्लास को ले सकते हैं, साथ ही साथ अदर स्टेट के अगर बच्चे हैं, अदर बोर्ड है अगर आपका, तो भी आप इस क्लास को ले सकते हैं, क्योंकि साइंस की सारी चीज़ें वही रहती हैं, ठीक है। अगर आप हिंदी मीडियम से हैं तो आप इसको बेझिझक पूरी क्लास को अटेंड कीजिए, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो देखते हैं दोस्तों कि आज हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, तो आप लोगों ने देख लिया, ठीक है, सीधे सीधे थंबनेल और टाइटल में देख लिया, और यहाँ भी आप लोगों ने देख लिया कि आज हम लोग डिस्कस करेंगे अपघटन अथवा वियोजन अभिक्रिया के बारे में। तो आप एक चीज ध्यान दीजिए, अपघटन या वियोजन, ठीक है, ये दोनों शब्द का एक ही मतलब होता है, चाहे आप इसको अपघटन बोलो चाहे आप इसको वियोजन बोलो। अब इसका मतलब क्या होता है, अगर इसका हम शाब्दिक अर्थ देखें तो दोस्तों इसका शाब्दिक अर्थ होता है टूटना। जी हाँ, इसका मतलब क्या होता है, टूटना। जब भी आपका कोई यौगिक, ठीक है, जब भी आपका कोई यौगिक अपने अवयवी तत्वों से क्या करता है, अलग हो जाता है, मतलब टूट जाता है, तो उसको हम बोलते हैं अपघटन क्रिया। हालांकि मैंने यहाँ पर डेफिनेशन ऑलरेडी लिख के रखी है, तो आप लोग यहाँ पर देख लीजिए, फिर चीजों को अच्छे से समझते हैं। देखिए, वे रासायनिक अभिक्रियाएं जिनमें कोई यौगिक अपने अवयवी तत्वों या छोटे-छोटे सरल यौगिकों में टूट जाता है, अपघटन अभिक्रियाएं कहलाती हैं। कहने का मतलब क्या है दोस्तों कि जब भी आपका कोई यौगिक है वो जिनसे मिलकर के बना हुआ है, मतलब जिस तत्व या यौगिक से मिलकर के वो यौगिक आपका बना हुआ है, अगर वही आपके तत्व अलग-अलग हिस्सों में टूट जाते हैं या अलग-अलग यौगिकों में टूट जाते हैं, छोटे-छोटे यौगिकों में, तो उसको क्या बोला जाता है, आपका अपघटन अथवा वियोजन अभिक्रिया। मेरे भाई सीधी सी बात है, आपकी बॉडी बनी हुई है और आपकी बॉडी जो है बहुत सारे ऑर्गन से बनी हुई है, तो कहने का मतलब क्या है, जो आपके इतने सारे अंग हैं, आपका हाथ काट करके अलग कर दिया जाए, आपकी किडनी निकाल के बाहर कर दिया जाए, आपका लीवर निकाल करके बाहर कर दिया जाए, हर चीज आपका बाहर कर दिया जाए, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब अवयवी तत्वों का मतलब होता है कि जिससे मिलकर के वो बना हुआ है।
अवयवी तत्व का मतलब क्या होता है कि जिससे मिलकर के वो बना हुआ है। तो हमारी बॉडी जिन जिन अंगों से मिलकर बनी हुई है, अगर उन सारे अंगों को हम क्या कर दें, अलग कर दें, तो इसका मतलब क्या हो गया, बॉडी का अपघटन हो गया या फिर उन सबका क्या हो गया, वियोजन हो गया। तो सीधा सा फंडा ये, ये यहाँ पर भी अप्लाई होता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं एग्जाम्पल। सपोज करो यहाँ पर मैं लेता हूँ कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है, सी ए सी ओ थ्री, ठीक है। चलिए अब आपको प्रॉपर दिख रहा है, ठीक है। तो कैल्शियम कार्बोनेट लिए, जिसको हम लोग चूना पत्थर के नाम से भी जानते हैं। अब क्या होता है, अब यहाँ पर ऊष्मा अगर देते हैं, ठीक है, यहाँ पर अगर इसको ऊष्मा देते हैं तो होगा क्या आपका, ये कैल्शियम ऑक्साइड, वो थोड़ा सा बड़ा बनना चाहिए, कैल्शियम ऑक्साइड और उसके बाद आपका कार्बन डाइऑक्साइड में क्या होता है, टूट जाता है। इसका मतलब क्या है, ये आपका, ठीक है, ये आपका कैल्शियम ऑक्साइड हो गया और ये आपका क्या हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, और ये आपका क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोगों ने देखा कि ये हमारा क्या था, कैल्शियम, कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट। तो कैल्शियम कार्बोनेट को मैंने क्या किया, ऊष्मा दिया, तो आपका ये कैल्शियम ऑक्साइड, ठीक है, किसमें, कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में आपका टूट गया, ठीक है। तो यहाँ पर आपने देखा कि जो आपका कैल्शियम कार्बोनेट था वो सी ए ओ और सी ओ टू से मिलकर के बना हुआ था। दोस्तों अगर मैं आपको एक शब्द में समझाऊं, अगर इससे पहले वाली अगर आपने वीडियो देखा है तो उसमें मैंने क्या बताया था कि आपके कई सारे अभिकारक मिल करके सिर्फ और सिर्फ एक उत्पाद बनाते हैं, ये मैंने आपको समझाया था। तो दोस्तों ये वाली जो अभिक्रिया है उसकी जस्ट अपोजिट है, ठीक है, जस्ट अपोजिट है। उसमें क्या होता था कि कई सारे अभिकारक मिलकर के एक उत्पाद बनाते थे, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, एक अभिकारक होगा और कई सारे आपके उत्पाद बनेंगे। यहाँ पर इतनी ही बात आपको समझ के चलना है कि आपका एक ही यौगिक होगा, वो दो या दो से अधिक यौगिकों में या तत्वों में टूट जाएगा, बस इसी को हम बोलेंगे क्या, अपघटन अभिक्रिया, ठीक है। I hope इतनी बातें आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। यहाँ पर हम एक एग्जांपल और ले लेते हैं, ठीक है, एक एग्जांपल और लेते हैं। सपोज करो दोस्तों यहाँ पर मैंने लिया पोटेशियम क्लोरेट, ठीक है, यहाँ पर हम क्या करते हैं, पोटेशियम क्लोरेट को ले लेते हैं। तो चलो जी, यहाँ पर मैंने लिया के सी एल ओ थ्री, ठीक है, आपको दिख रहा है प्रॉपर में। अब क्या करते हैं, इसको हीट करते हैं, ठीक है। अगर इसमें हम ऊष्मा देते हैं दोस्तों, ऊष्मा देते हैं तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर इसके दोनों ले लेते हैं तो क्या हो जाएगा आपका ये two K C L plus three O two. तो मतलब क्या है कि आपका ये था क्या, पोटेशियम क्लोरेट, क्या था दोस्तों, पोटेशियम, चलिए पोटेशियम क्लोरेट, जबकि ये टूटा किसमें, पोटेशियम क्लोराइड और ऑक्सीजन में, ठीक है।
इसी तरह से यहाँ पर अगर हम और एग्जाम्पल ले लें, जैसे फेरस सल्फेट ले लें, ठीक है, क्या ले लेते हैं, ferrous sulphate F E S O four, और यहाँ पर इसके दो अणु लेते हैं two F E S O four, मतलब क्या हमारा फेरस सल्फेट है, ठीक है, क्या है ये फेरस सल्फेट। और फिर से यहाँ पर क्या करते हैं, ऊष्मा देते हैं, ठीक है, क्या देते हैं, ऊष्मा अगर देते हैं तो आपका क्या हो जाएगा, ये फेरिक ऑक्साइड किसमें टूटेगा, ये ferric oxide F E two O three और एस ओ टू और आपका किसमें एस ओ थ्री में, एस ओ थ्री में आपका क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। मतलब फेरिक ऑक्साइड और आपका सल्फर डाइऑक्साइड और आपका सल्फर ट्राइऑक्साइड में आपका ये टूट गया। कुल मिलाकर ये इन्हीं सबसे मिलकर के बना हुआ था और ये बेचारा क्या हो गया, टूट गया। टूट गया मतलब इसका क्या हो गया, अपघटन हो गया। क्या हो गया, अपघटन। आपको एक बात और समझनी है कि अगर आपसे पूछा जाए कि जो अपघटन अभिक्रिया है वो कौन सी अभिक्रिया है, बेसिकली इस, आ, फिलहाल हम इसके बारे में चर्चा करेंगे कि, आ, ऊष्मा के हिसाब से मतलब जो कई सारी क्रियाएं होती हैं तो ऊष्मा का विनिमय करती हैं, मतलब ऊष्मा अवशोषित करते हैं, ऊष्मा मुक्त भी करती हैं। तो कुछ अभिक्रियाएं ऊष्मा मुक्त करती हैं, कुछ अभिक्रियाएं ऊष्मा अवशोषित करती हैं। तो अपघटन अभिक्रिया कौन सी अभिक्रिया होगी, तो मेरे भाई देखिए यहाँ पर ऊष्मा की जरूरत पड़ रही है, इसका मतलब ये क्या है, ये ऊष्मा शोषी अभिक्रिया होगी। ओ क्या लिख दिया भाई, ये क्या हो जाएगी आपकी ऊष्मा शोषी अभिक्रिया हो जाएगी, ठीक है, क्या हो जाएगी आपकी ऊष्मा शोषी अभिक्रिया हो जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों इसमें अभी हम लोग डिस्कस करेंगे दो पॉइंट और कि ऊष्मीय वियोजन और विद्युत वियोजन, मतलब विद्युत की वजह से भी अपघटन होता है, ऊष्मा की वजह से अपघटन होता है, तो उसकी चर्चा हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो आप लोग इसको देख लीजिए और I hope दोस्तों आपको इतनी बातें समझ में आ गई होंगी। एक शब्द में मैं फिर से बोलूं तो सीधा सीधा फंडा इसका यही है, सीधी सी बात यही है दोस्तों कि आपका एक ही यौगिक जिनसे मिलकर के बना होता है उसी आ, से क्या होता है, ये अलग हो जाता है। मतलब जिनसे मिलकर के बना होता है वही आपके तत्व या फिर छोटे-छोटे यौगिक अलग हो जाते हैं, उसी को बोला जाता है क्या, अपघटन। मतलब भाई साहब ये इनमें अलगाव हो जाता है कुल मिलाकर के, ठीक है। चलो इसी को बोला जाता है क्या, अपघटन अभिक्रिया, ठीक है। तो आप लोग इसको प्रॉपर में नोट कर लीजिए, ठीक है, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों बाकी चीज़ें हम लोग कल डिस्कस करेंगे। चलिए क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा और क्लास को शेयर भी कीजिएगा और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो और फिर सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.